हाँ, वैसे ये बात मेरे को नहीं पता थी कि रसूल इतने हैं। ये बात मैं ऐसे आपसे ही पूछती हूँ क्योंकि हम जैसे इस्लाम पे बात करते हैं, राइट? ज्यादातर हमारे टॉपिक्स ऐसे ही होते हैं, फिर वो मस्तियां भी हो जाती हैं बीच में, मगर सीरियस नोट पे मैं ये बोलती हूँ कि इस्लाम में जो असल इस्लाम है, जो हम पढ़ते हैं, ज्यादातर मुसलमान जिस चीज को फॉलो करते हैं वो ये कहते हैं कि हमारे जो रसूल आए थे वो लास्ट प्रॉफिट है, उनके बाद कोई आएगा ही नहीं। मोहम्मद जी ने ये ठप्पा लगा दिया था, वो बड़े सियाने बंदे थे, वो सबसे सियाने थे, उन्होंने कहा मैं सील पैक ही कर दूं, मेरे बाद कोई आना ही नहीं है, नहीं नहीं खत्म, और जो आएगा वो झूठा दावा कर रहा होगा, है ना। तो उन्होंने बड़े स्मार्ट थे वो, उन्होंने ये दरवाजा ही बंद कर दिया था। मगर अब उस जमाने से लेकर अब तक आपको क्या लगता है कि लोगों ने दावे नहीं किए होंगे? ऑफ कोर्स कितने लोगों ने दावे किए होंगे, मगर आज तक कोई एक बंदा ऐसा नहीं था जिसको लोगों ने रसूल माना या ये माना कि ये नबी आए हैं, सिवाय किसके? कौन देगा मेरी बात का जवाब? सिवाय किसके? एक बंदा था जो कामयाब हो गया इस चीज में। वो कौन थे? मुझे कौन नीचे जवाब देगा? फेसबुक मुसलमानों, आप लोगों को तो पता होना चाहिए ये बात, क्विज है आपके लिए। हम्म, बताइए बताइए एहसन खान, आप ही बता दीजिए ना कौन थे वो। ये मगर उनका नाम क्या था? दादा सीनियर जी, क्या नाम था उनका? बताइए उनका नाम मुझे बताइए। पद्मावती कौन है आपको पता है? हाँ मेरे को पता है ना, मैं हूँ केमिस्ट्री का बाप। नहीं पता किसी को यार। क्या नाम था उनका? गुलाम मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, पाकिस्तानी कुड़ी जी, ये गिफ्ट पैक आपके नाम होता है। यानी आप मुसलमानों को नहीं पता था, वो एक्स मुसलमान को पता थी ये बात। तो एक बंदा जो हिस्ट्री में कामयाब रहा, और वो सिर्फ कामयाब ही नहीं रहे, वो ऐसे कामयाब रहे कि उनके इतने फॉलोअर्स हैं। भाई यहाँ वेस्ट में तो ज्यादातर कादियानी रहते हैं, अहमदी जिसे कहते हैं, राइट? वो कैसे कामयाब हो गए? क्योंकि चौदह सौ सालों में कोई और कामयाब नहीं हुआ इस चीज पे। वो बंदा कैसे कामयाब हुआ? ये सोचने वाली चीज है कि उसको ऐसा क्या लोगों ने करा या उसकी ऐसी क्या टीचिंग्स थी कि इतने फॉलोअर्स उनके बन गए। और अब ये चुतड़ लोग आके हर कोई कहता है मैं रसूल हूँ तो मैं नबी हूँ तो अल्लाह मियां मुझसे बात नहीं करते हैं, तो पता नहीं कौन मुझसे बात नहीं करता, तो ये करता है वो करता है, सारे झूठे हैं ये, ये सारे झूठे हैं, मैं असली हूँ।
मैं पद्मावती हूँ, मैं असली हूँ। आप मेरे पे भरोसा कीजिए, 2021 में कोई मर्द रसूल बन के नहीं आना है। ये अल्लाह मियाँ ने मुझे खुद बोला है। आजकल फेमिनिस्ट की मूवमेंट है, आजकल औरतों का जमाना है। अल्लाह मियाँ ने कहा है कि सिर्फ पद्मावती गॉडेस जाएगी और वो डिसाइड करेगी कि कौन मर्द जो है उसके अंडर काम करेगा। मुझसे ऊपर कोई नहीं होना, मेरे से सब नीचे ही होने। समझ में आई ना? जितने भी मर्द हजरात यहाँ पे रसूल बन के आ रहे हैं, तो ये जो फेक रसूल बन के घूम रहे हो ना आप लोग, बत्ती बना के अंदर ले लो, पद्मावती आ गई है। Um, Mirza Ghulam had a twist in his story. इस पे किसी दिन बात करनी है मुझे। मुझे आ, कीड़ा हो रहा था, मैं कल बैठ के ही सोच रही थी। मैंने कहा यानी कॉमन सेंस की बात यह है, कॉमन सेंस की बात तो ये होनी चाहिए, जैसे कि मैं आप लोगों से कह रही हूँ कि अगर कोई आजकल के जमाने में आके कहता है कि मैं नबी हूँ या मैं रसूल हूँ या मैं जीसस हूँ या मैं शिवा हूँ, जो भी है ना, तो आज तो हम उस बंदे को देख सकते हैं उसको, मगर मगर क्योंकि हमारा दिमाग इवॉल्व कर चुका है, हमारे दिमाग को ये पता है कि ऐसे कोई जो है ना आप बातें नहीं कर सकते हो, ऐसे कुछ नहीं होता है, हमारे दिमाग वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा वो चीज। मगर हमारा दिमाग ये एक्सेप्ट करता है कि भाई चौदह सौ साल पहले का एक बंदा जिसको हमने देखा नहीं, जिसके बारे में हम सिर्फ सुनी सुनाई सुनते आए हैं, उस पे हमारा इतना यकीन है कि वो जो आज जो बंदा खड़ा है वो कह रहा है कि मैं हूं, उसको कत्ल कर दो उस बंदे की वजह से। लॉजिक। तो आप लोग जो मुझको कह रहे हैं ना, हाँ तो मैं हूं ना राजपूत महारानी, क्या मतलब है आपका? मैं आपको कहां से रानी नहीं दिखती हूँ? ज्यादा केमिस्ट्री ज्यादा वो नहीं करना, वरना मैंने तेरे को ना।